यहाँ पे जैसे Professional Dashboard पे क्लिक कर देते हैं, सी ऑल पे क्लिक कर देते हैं एंड यहाँ पे हम जैसे ही टोटल फॉलोअर के ऊपर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे फॉलो कितने लोगों ने फॉलो किया, कितने लोगों ने unfollow किया ये हमें दिखता है। बट जिन्होंने हमें unfollow किया है उसके नाम नहीं शो होते। वैसे एक बात क्लियर करना चाहूँगा, Professional Dashboard आपको शो नहीं हो रहा है, इनसाइट शो नहीं हो रहा है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है तो उस वीडियो को भी बाद में देख सकते हैं, जिससे फॉलो unfollow के डेली आप जो रिपोर्ट है वो देख सकते हैं। बट लिस्ट कैसे देखें किसने हमें unfollow किया है वो आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो ध्यान से वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए। वीडियो हेल्पफुल इन्फॉर्मेटिव लगता है तो वीडियो को जरूर लाइक करें फ्रेंड्स, एंड वीडियो हेल्पफुल नहीं लगता है तो अनलाइक करके वीडियो के नीचे मुझे जरूर बताएं। एंड वैसे आपको बाकी कुछ बताने की ज़रूरत नहीं फ्रेंड्स, आपको वीडियो अच्छा लगता है या चैनल की वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो आप सब्सक्राइब करेंगे। तो चलिए without any wasting your time let's start the video. अब ध्यान से देखिए, पहले स्टार्ट करते हैं बेसिक से तरीके से। उसके लिए यहाँ पे आपको अपने प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है, फॉलोइंग के ऊपर क्लिक करना है। वैसे आपने उस व्यक्ति को फॉलो किया होगा तो फॉलोइंग में वो आईडी आपको शो हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स unfollow किया वो कैसे चेक करें? फ्रेंड्स आपको सिंपली फॉलोअर के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे सर्च बार दिखाया जाएगा, उस आईडी को सिंपली आपको सर्च करना है। अगर शो नहीं हो रहा है तो सिंपल सी बात है unfollow किया है। अब सिंपली फॉलोइंग में आने के बाद उस आईडी के ऊपर क्लिक करना है एंड सिंपली आगे के व्यक्ति के फॉलोइंग में आपको चेक करना है कि आपकी आईडी शो हो रही है या नहीं हो रही है। अगर शो नहीं हो रही तो सिंपल सी बात फ्रेंड्स उन्होंने आपको unfollow किया है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप सिंपल तरीके से पर्टिकुलर व्यक्ति का चेक कर सकते हो unfollow किस किस ने किया है। वैसे सभी की आपको एकदम लिस्ट ही चाहिए जिस जिस व्यक्ति ने आपको रिसेंटली unfollow किया है उसकी। तो उस स्थिति में आपको क्या करना है फ्रेंड्स, सिंपल सी प्रोसेस है। यहाँ पे सिंपली आपको प्ले स्टोर में जाना है। जैसे प्ले स्टोर में जाएंगे, प्ले स्टोर में यहाँ पे आपको सर्च करना है फॉलोअर एंड अनफॉलोअर। अब जैसे सर्च करेंगे ये एप्लीकेशन आपके सामने आएगा। फ्रेंड्स इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। वैसे ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर में अवेलेबल है, इसका मतलब ये है कि अभी के समय ये एप्लीकेशन तो सिक्योर है फ्रेंड्स, क्योंकि प्ले स्टोर एप्लीकेशन को वेरीफाई करता है। वैसे मैं कभी भी किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को रिकमेंड नहीं करता हूँ, बट इन्फॉर्मेशन बताना ज़रूरी था, उस वजह से मैं यहाँ पे डायरेक्टली वीडियो बना रहा हूँ। एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया है बोलते समय, तो आप यहाँ पे सिंपली आपको ओपन करना है एप्लीकेशन को। जैसे आप ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद सिंपली तो फ्रेंड्स यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन पढ़ के आप एग्री पे क्लिक करके एग्री कर सकते हो। अब सिंपली लॉगिन विथ instagram पे क्लिक करके आप डायरेक्टली instagram लॉगिन कर सकते हो। तो यूज़र नेम पासवर्ड डाल के यहाँ पे आईडी को मैं लॉगिन करता हूँ आपने। अब लॉगिन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स थोड़ी देर आपको वेट करना है। वेट करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको नॉट नाउ पे आपको क्लिक करना है। अब आगे आपको थोड़ी देर वेट करना है, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। वैसे आपके सामने डोंट फॉलो बैक वाले आईडीज शो हो जाएंगे, बट हमें क्या करना है, unfollow की लिस्ट चेक करनी है। उसके लिए यहाँ पे हमें क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे कॉर्नर में थ्री लाइन आपको दिख जाएगी, उस पर आपको क्लिक करना है एंड एंड अनफॉलोअर के ऊपर क्लिक करना है। अब क्लिक करते ही आपके सामने अनफॉलोअर्स की लिस्ट शो हो जाएगी। तो यहाँ पे आके आप चेक कर सकते हो आपको किस किस ने unfollow किया है। अब यहाँ पे भी आपको प्रॉब्लम आ रही है, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें फ्रेंड्स। वैसे वीडियो कैसा था कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। वैसे जाते जाते इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं एंड आपको यूट्यूब में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है सोशल मीडिया के रिलेटेड तो फ्रेंड्स टॉपिक का नेम टाइप करना है, स्पेस MH creator type करना है। बड़ी आसान से मेरे वीडियो आपको दिख जाएंगे, नहीं दिख रहे अभी कमेंट कर लो। एंड बस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे क्लिक करें, तो सॉल्यूशन कमेंट में या वीडियो में आपको मिलेगा ही। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you.